congress party का नेतृत्व जो है वो बिल्कुल दिशाविहीन हो गया है और ऐसी परिस्थिति में मुझे सिर्फ इतना ही कहना है कि अगर हमारी पार्टी के नेतृत्व पर, इस देश के नेतृत्व पर उनको विश्वास नहीं है तो कम से कम उन सैनिकों पर तो विश्वास करना चाहिए, इस देश की सेना पर विश्वास करना चाहिए। उनका मनोबल किसी तरह से ना टूटे, उस बात को सुनिश्चित करना। राजनीति आती रहेगी, जाती रहेगी, चुनाव का दौर चल रहा है, खत्म हो जाएगा, लेकिन उसके बाद ये समय, ये बातें लंबे समय तक जो है वो इतिहास का हिस्सा बन करके रहेगी कि देश जब ऐसे दौर में से गुजर रहा था उस वक्त congress party का नेतृत्व क्या कर रहा था। इसलिए मुझे सिर्फ इतनी बात कहना है कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में चिल्ला रहा है कि हमारी धरती पर जो है वो हिंदुस्तान ने जो है एयर स्ट्राइक किया है, पीओके में एयर स्ट्राइक किया है। इस बात को वो पूरे चिल्ला चिल्ला के कह रहा है। कोई न्यूज़ चैनल उनका ऐसा नहीं है जहां पर इस बात को लेकर, कोई न्यूज़पेपर नहीं है जहां पर इस बात की खबर नहीं है। ये सबूत काफी नहीं क्या जब उनने ही स्वीकार कर लिया है तो ऐसी परिस्थिति में उनको मुझे लगता है कि इस बात को समझना चाहिए। और हमें गर्व है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने जहां सर्जिकल स्ट्राइक की जरूरत थी, एयर स्ट्राइक की जरूरत थी, वो वहां किया, और जहां हमारे जो है विंग कमांडर को वापस लाने की बात थी उसके लिए पूरे इंटरनेशनल लेवल पर एक परिस्थिति इस प्रकार की निर्मित की कि पाकिस्तान को वाघा बॉर्डर तक जो है विंग कमांडर अभिनंदन को छोड़ने के लिए आना पड़ा।